बिहार पूर्व डिप्टी सीएम और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तरफ पासा फेंकने की कोशिश की है। उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की बॉडी लैंग्वेज पर सवाल उठाए हैं। सवाल के साथ ही उन्होंने नीतीश कुमार की मंशा की ओर भी इशारा किया। तेजस्वी यादव ने कहा कि कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ नीतीश कुमार भी Road Show में शामिल थे, लेकिन वो जिस तरह से कमल का निशान हाथों में उठाए हुए थे, उसे देखकर कहा जा सकता है कि उन्हें इस कमल के निशान को हाथ में लेने की इच्छा जरा भी नहीं थी। तेजस्वी यादव ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की बॉडी लैंग्वेज को लेकर उन्हें कई लोगों ने फोन कर बताया। तेजस्वी यादव ने कहा कि चाचा नीतीश कुमार की स्थिति देखकर मैं बहुत दुखी हूं। तेजस्वी यादव ने कहा कि वह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की स्थिति देखकर काफी दुखी हैं। उनकी तस्वीरों को देखकर यह लग रहा है कि जबरदस्ती उनके हाथ में कमल थमा दिया गया। तेजस्वी यादव ने आगे कहा कि विधानसभा में हमने कहा था कि जो मुहिम चाचा लेकर निकले थे, उनका भतीजा उस मुहिम का झंडा उठाने का काम करेगा। फिलहाल ये वीडियो खूब वायरल हो रहा है, जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार का चेहरा पूरे Road Show में उतरा रहा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।